देखिए अकबार की हेडलाइन आज बनी हुए कि लगबग 22 दिनों से स्वास्त मंत्राले की फाइले अठी हुई है और कही ना कही हमारे स्वास्त मंत्री जी और CMO दफ्तर के अंदर जो भी मन भेद या मत भेद पैदा हुआ है उसके चलते आज पूरे हर्याना प्रदेश मे स्वास्त के मैं कहूंगी जो मुद्धे हैं जो मुश्किल हैं वो भी पाइलप होती चली जा रही है आज पूरे प्रदेश में हर कोई जानता है कि डेंगू सर चड़ कर बोल रहा है लेकिन कहीं पर इलाज नहीं है कहीं डॉक्टर नहीं है कहीं दवाई नहीं है SDP मशीन न पर हैं लेकिन इसके उपर भाजपा सरकार का या हमारे स्वास्त मंत्राले का कोई ध्यान या बयान या कोई ठोस कदम अब तक नहीं उठाया गया है खबार आ रही है कि कुड़े के ढेर ने पूरे गुड़गाओं के गाओं के पानी को जहरीला कर धिया है, जमीन जहरीली कर दिया है, आज लोग वहां मर रहे हैं लेकिन स्वास्त मंत्रा ले या स्वास्त मंत्री वहां जाकर कोई ध्यान नहीं दे रहे, किसी का उस तरफ कोई, मैं समझूँगी, किसी तरह से इंट्रेस्ट भी वहां पर नहीं उठ रहा। आज चंडिगड के अंदर मस्किल और आट्रोपी से सफर करने वाले लगबग 200 परिवार, जिनके 200 बच्चे उनके परिवार महीने से उपर से सरकार का दर्वाजा खट-खटा रहे हैं, कि आपने हमसे वादा किया था 5 लाक रुपे की इलाज महिया कराने का, महीने का 2700 मिनिस्ट्री के अंदर जो ये लड़ाई है, आज इसके अंदर जनता प्रदेश की पुरी तरह पिसरी है, हर्याना में ऐसा लग रहा है कि जनता के प्राण जाएं पर एहम ना जाएं, आज एक जिद के चलते, एक मातर समीक्षा बैठक के बाद हमारे ग्रह मंत्री जी ना थो ये क्लियर कर रहे हैं कि व waste मिनिस्ट्र हैं कि नहीं ना ही अपने जिमेवारियों का निरवाहा कर रहे हैं, आज हम उनसे, आज हमारे प्रदेश की सरकार से यही कहेंगे कि ये मतबेद ये मन बेद दूर करते हैं हम घरपैतर के आपसे कहेंगे कि एहम को अपने गुस्से को एक तरफ रखते हुए आज सिर्फ दाइत्र की तरफ भ्यान दें और जनता की मदद करें